क्या नाम है आपका मेरा नाम पंकर्ज कुमार है और मैं इंडिया के रहने वाला हूं और मेरा जील्ला परता है पुर्वी चंपारान मोतिहारी बिहार से हैं और मेरा कोई घर और नहीं है बट मैं खेतों में रहता हूं और मुझे गाने का बहुत ही ज्यादा सौक था तो मैं खेत में ही तुटी फुटी जोपरी बना कर उसी में गुजारक करके और गाने का कुछ तरीके सीखे गाना गाने का मुझे कुछ अनुभाव हुआ और वहां से मैं गाना गा कर यहां आया गाना गाने के लिए सोचे कि इंडिया आइडियल में हमें चांसे मिल जाएगा और यहां पे कुछ अच्छे पोफॉर्म दिखाएंगे गाना गाएंगे तो हमें कुछ यहां से मिलेगा उससे मैं अपने लिए गहर बनाऊंगा क्योंकि मैं बहुत गरीब हूँ और हमारे गाउं में न घर है बस खेत में ही अपने घर बनाकर वहीं पे गुजारा वसारा करते हैं और मैं खेतों में घर जो बनाया हुआ है वहीं पे रहते हैं और जंगल में जाकर लकरी काटकर बजार में बेचता हूँ और उससे जो पैसा मिलता है उसी से मैं गुजारा वसारा करता हूँ और कहीं भी ज बहुत हमको अच्छा लगता है तो मैंने यहाँ पे आ गया अब यहाँ पे गाना मैं सुनाओंगा बहुत ही अच्छा लगेगा आपको बहारो पूल बरसाओ मेरा महबूद आया है मेरा महबूद आया है बहारो पूल बरसाओ मेरा महबूद आया है मेरा महबूद आया है हवाओ रागनी गाओ मेरा महभूब आया है मेरा महभूब आया है ओ लाली पूल की मेहंदी लगा इन गोरे हाथों में ओ लाली पूल की मेहंदी लगा इन गोरे हाथों में उतर आये घटा का जल लगा इन प्यारी आखों में सितारो मांग भर जाओ मेरा महभूब आया है मेरा महभूब आया है बहारो भूल बरसाओं मेरा महभूब आया है मेरा महभूब आया है नजारो हर तरफ अपता रहा है नजारो हर तरफ अपतान दो एक नूर की चादर बड़ा शर्मीला दिल वर है चला जाए न शर्मा कर जड़ा तुम दिल को वहलाओ मेरा महभूब आया है मेरा महभूब आया है हवाओ न अगनी का नजारो है मेरा नम पंकष कुमार मैं यह कुछ देख रही हूँ आपका फॉर्म भट गया है हम पॉर्म भट गया है मेरा दिल भी भट गया है क्योंकि मैं एक लड़की से बहुत जादा प्यार करता वर लड़की हम को छोड़ी गए और साथ साथ मेरा दोस्त भी छोड़के चला गया यह कैसे हुआ कैसे बताया मैं आजकल प्यार में सभी लर्किया सभी को दोका दे रहे हैं और साथ साथ मेरा दोस्त भी हमें छोड़कर हमसे बहुत दूर चला गया क्या गाने वालिया आज मैं अपने मुना और सुजीत दोस्त के दिए गीत गाने जा रहे है क्योंकि बहुत ही ज्यादा रहा है उनका ओ लवली, गो फुर इट, सुर चेक कर लीजे बुटिफुल, बुटिफुल स्टॉड मेरी, जब भी ये गाना कोई गाता है तो बुचही मेरी भाई की यादा आजाती सबसे पहले आपको नमस्कार में आपका बहुत-बहुत स्वागत है सारे गम अपा में, मेगा ओडिशन्स में कैसा लग रहा है आपको यहां आका आप सभी को बहुत-बहुत धन्याबाद मैं आपने हमें सारे गम अपा का मुख्य अथिति समझे और मुझे इस मंच पर बुलाया है मुझे तो यह यकीन ही नहीं हो रहा है कि आज मैं इस इंडिया आइडिल में के मंच पे खड़ा हूँ और इसके पिछे का कारण है मेरी मा का आशिरवाद उपर वाला की दुआ और आप सभी का साथ जो इस इंडिया आइडिल पे गाने का मुझे स्वभाग प्राप्त हुआ है बस आप लोगे का कारण और मैं मेरा ऐसा हालत था कि मैं क्या बता हूँ मेरा इस साहलत हुआ था कि ना खाने का रोटी था ना सोने का विस्टर था और क्या बता हूँ और मेरे दिल में इतना जज़बा था कि मैं इंडिया आइडिल में जाने का प्रयास किया और मुझे गाना भी थोड़ा बहुत आता था लेकिन इतना पर्यास करने का बावजूद मैं इस मंच पे नहीं आ पाया लेकिन बस आप लोगों के पास ये हमारी ख़बर गया और मेरी गरीबी के कारण आप लोगों ने इंडिया आइडेन में आने के लिए आप लोगों ने निमंत्रन पत्र हमारे घरों तक पहुंचा है और आज मैं आप लोगों के भी स्खारा हूं वैसे में तो सर हमें इस मंच पे आउकाद ही नहीं है कि मैं यहां आज सको और गरीब को तो आप लोग जानते हैं कि निच दिखाने की परियास करते हैं गाउन जो अभी आपने बात कही ना कि आउकात नहीं है ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहिए आपको वैकोज हर इंसान जो इमानदारी से महनत से आगे बढ़ना चाहता है कि आप लोग जैसा अगर सोच सभी को होता तो इस भारत वर्ष में ना कोई भूखे रह पाता और ना ही कोई गरीब रह पाता और ना ही कोई उच नीच का दरजा किसी को दे कि आउकात की तो बाती नहीं हो सकती है उसकी आउकात बहुत उची है जाती धरम के नाम पर आज भी हमारे समाच में कुछ लोगों को पेक्षित किया जाता है जो कि हमारे इस विक्षित समाच का एक कड़वा सच है और इंडियन आडल ऐसी मानसिक्ता का विरोध कर दो ऐसा गाओ के दुनिया याद रखे और खबराने नहीं हम तुमारे साथ हैं शुरूँ ओके सरो के थैंक यू तैंक यू तैंक यू लल्दे बेस्ट अच्छित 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 आप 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्या सब्कषन खिलन मौर उसे अबसल Bishop प्रीद वाओ आई अवाज़ जया